कि चलिए नमश्कार दोस्तों कैसे आप साथ सब बाड़िया गजब दासू तो मेरे पेटा आज हम शुरू करने वाले कंसाइन्मेंट अकाउंट पहली किलास है समझेंगे कंसाइन्मेंट का मतलब क्या होता है ठीक है देखना जा रहा कानी को अब यहाँ पर मान लो दो बंदे हैं यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ यह हैं मिस्टर रामलाल मिस्टर रामलाल यह मान के चलो जो रामलाल जी हैं वो कहां के रहने वाले बंदे हैं यह दिल्ली के रहने वाले बंदे हैं कहां के रहने वाले बंदे हैं मेरे बिटा दिल्ली के रहने वाले बं आयानि की वुक्र के अंदर भी अपने समान को बेचना चाहते हैं आप उन्हें क्या करूँ क्या करूं तो उन्हें मिला उन्हें का दोस्त मिस्टर शीख खाली आदमी था ये इसे काम के जूरत थी तो रमलाल जी ने शामलाल को कि शामलाल मैं तुझे दिल्ली से समान बेजा करूँगा और तू कानपूरूरण से बेच दे वन अब एक तरीके से कहीं नहीं शामलाल जो है वह रामलाल जी के अंदर बिंगा एंप्लॉई काम कर रहा है यह हो गया मिस्टर शामलाल किलियर है तो इसके अंदर हुआ क्या इसके अंदर यह हुआ दो पार्टी इंवोल्ड हो गई इसको बोले की कंसाइनर क्या बोलते हैं मेरे बेटाजी कंसाइनर इनकी वह बंदा जो ओनर है जो प्रिंसिपल है जो प्रिंसिपल की भूमिका मलब ओनर मालिक की भूमिक नो कर इंप्लॉई क्या लों कुछ भी हम एजेंट ये लिए वर्द यूज करते हैं आइं च्न्साइं जो वर्ड बना है वह बना है मेरे बीटा टू कं साइन तू कंसाइन यह बिजनस करने के तरीका है कंसाइन का मतलब होता है तू सैट तू सैट डेट इस भेजना तो मिस्टर रामला जो है अपनी लोकेशन पे तो समान बेची रहते दिल्ली में और पैसा कमाई रहे थे लेकिन वह कानपूर में भी अपने वैपार को बढ़ाना चाह तो उन्होंने क्या करा एक कानपूर जैसे कई लोकेशन हो सकती है तो उन्होंने क्या करा मेरे बेचाजी उस लोकेशन में उन्होंने क्या करा उस लोकेशन के अंदर ठीक ना कई बंदों को ढूंडा और उन्हें अपने कंसाइनी मना लिया अपने एचेंट मना लिया कि मैं तुम्हें अपनी लोकेशन से अलग अलग जेका पर समान भी दूँगा और तुम उन्हें बेचो और पैसा कामाऊ मैं तो कमाऊ गई तुम भी कमाऊ उनको भी बिसन सपोर्ट चुड़ी खुल दी बात के लिए रोगी अब इसमें क्या होगा मिस्टर रामलाल जो है वो शामल अपनी लोकेशन पर यही समान किया करेगा कस्टुमर को बेची देगा और कश्टुमर को बैची देगा वोसले क्रेट मैं क्रेडिट में की उधार लेकिन एक बास समय नहीं इसे समार्ण लाऊः लेलो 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 नहीं पहले समान आएगा जह ऐसक्साला समन को कहने के आग श्मान जाएगा निकाल निकाल कर समान को बेचा जाएगा तरीका होता है बदले में क्या शामिल नहीं देगा और बट अफकोर्स डेना चाहिए क्या देगा प्रोफॉर्मा इन्वाइज प्रोफॉर्मा इन्वाइज क्या देगा प्रोफॉर्मा इन्वाइज यानि की प्रोफॉर्मा इन्वाइज यानि की प्रोफॉर्मा इन्वाइज इसे हम या फिर हम इसे कहा दे अकाउंट सेल्स सो ठाज़ी जी प्रो फॉर्मा इंवैस बदले में यह इसे देगा अकाउंट सेलस सेलस डी पोल रहा हम है अकाउंट sales देगा, देखो, एक्छोली जब रमलल शम लोगो समन देगा ना, तो वो समान की साथ साथ एक invoice भी देगा, किसे शमिलल को, कि कौन सा समान है, कितना समान है, कितनी unit है, किस rate किती, किस rate पे बेचनी है, कि सारी बाते उस invoice में होगी, इसे invoice, tax invoice, चलान वगयर कुछ निया देख प्रफॉर्म है सिफ डिटेलिंग इन्वाइज होती है जो रामला शामला को देगा समन के साथ कि कौन सामान भेजा कितना कॉंटिटी भीजे जाकर चेक कर ले बदले में शामला इसे क्या देगा अकाउंट सेल्स सेल्स अकाउंट सेल्स देगा यहनों कि शामला शामला वे यह बताएगा कि मैं अकाउंट सेल्स देगा एक पड़़गो टाइम के बाद बेजएगा टाइम टू टाइम भीजा करेगा इसे ठीक है ना शामला बेज़ेगा रामलाल को और बोलेगा कि देखो जी मैंने इतना समान इतना बेची दिए इस सम पार्क से अपने खाते बनाएगा सिफ शामलाल के लिए रामलाल को सारे खाते बनाने होंगी रामलाल अपनी ट्रांदेशन भी करेगा और शामलाल की ट्रांदेशन भी करेगा सवाल होता है इस पूरी सेल परचिस के समयरियों में कई सारे खडची आएंगी कई सारे खडची हो सकता है वह expense हो सकता है वह expense है यह सारेgee हो सकते कौन प्रेकर है जाने में वह समान के इंदर माल रखा हुआ है तो हो सकते हैं यहां पर रेंट वगरा पे कर रहा है या पर कोई कीपर है गेट कीपर तो सेलरी वगरा पे कर रहा हूं यहां पर हीटिंग और कोरी मुझा समझ पारें कुल मिला कर यह कर चाज होता है कर चांप में भी कर बाए कंसाइनर और कंसाइनी कोई भी खड़चा कर सकता है लेकिन आइस कंसाइमेंट के दिश्यक्त अग्रिमिंट बिटन रहा ने शामलाल तो रामलाल यह जानने का पड़ा मुझे कमाने का मुगा मिल रहा है गवाने का मुगा मिल रहा है या मुझे प्रॉफिट कमाने का मुगा है यह लॉस्ट कमाने का मुगा है यह रामलाल जानने का इच्छु होगा यह नहीं होगा उजे बताओ है यह ना बिटा बताओ तो प्रोफिट कैसे निकालेगा वो जितनी भी सेल कर रहा है कमा के कितना दे रहा है वो सेल में यह और यह सारा खड़्चे गवर हो पा रहा है यह और दूसरी बास समझो क्या शामलल यहां यहां पर रामला जो है यह समान देगा यह सेल करेंगा तो शामलल भी तो कहेगा बद्ले में मुझे क्या दोगे बताओ तो तो शाम ड्रामलाल कहेंगे शामलाल से बहिए सेल कर कमा और कमाएंगा एक पार्ट थेरा भी, as a commission, क्लिए रही नि Celsius, अब यहां पर भी commission कमाने के 3 मोखे मिलते हैं, कितने मोखे मिलते हैं मेरे बैटीचों? तीन मों के मिलते हैं इसे, ठीक है ना, कि तू चाहे, खंसाइनी, शामलग, तीन तरीकी की कमिशे कमा सकता है, एक तो होते है, नॉर्मल कमिशन, जितनी सेल करेगा, किसी भी तरीकी की सेल कर ले, कैश सेल, क्रेजिट सेल, उसके उपर ले ले नॉर्मल कमिशन, क्या बोलते हैं special commission 2 special commission होते हैं मेरे बिटा ठीक है न इस पेशल कमिशन special commission 1 और special commission 2 अच्छा दो special commission कौन से होते हैं ज़र बताओ हमें ठीक है पहला commission होता है आपका यह कोंसा commission होता है पहली बार सुनना है इसका नाम डेल कोई बात नहीं यह सब्सक्राइब बता बताना तो पिचाल क्या कर रहा है इसे गुर्स दे रहा है तो अपनी location में बेच और मुझे भी कमाने का मोगका है और खुद भी कमा लेकि मेरे बेटा इस हाँ पुरी एक बन्दे को आध हाट कैसे के कि बंदे को ला ख रहेगा इस बन्दे को बंदे को घै किस चीच नहीं का रहे लान कि स्वले कन देंगा पागल कर देंगा बावला कर देंगा कहेंगा जितना बेच हुआ उत्त्Bay ग्रेच आझ सेप बेचने में अपनी जान जोग देगा बिल्गुल और पत्त क्या ही हो सकता है य। रहा है पंदाсь के रुपानपोर में हरनी हर में यृपानपूर लो समानसान अर का यह स्पाओ्याओ वहालया पात्राद के डिगार के चलए यह वह आ पैसु पैसेुच रहा ही दिक्कत किसको होगी रामदान को हाँ यह ना सुन दिमाग लगा थोड़ा एक्ष्टा पैस ले लिए और स्वोच समझ के सेलकर क्या डेल क्रेडियर कमीशन यानि कि क्या बैट यइट से बचने के लिए बैट लेट से बचने के लिए ये वाला कम बेटेट से बच्चेने के लिए यह वाला कमिशन आया है अच्छा बेटेट से बच्चेने के लिए हाँ राम लल बोले शाम लाल से तू एक काम कर 10% और ले लिए ओफ सेल का लेकिन लेकिन ये बाद समझ रही हो अगर एक भी रूपे का बेट वाना मैं नी जहलूँगा तू देखा मुझे सारा रुपिया मैं एक बीडिट नी जहलने वाला तू देख हाए ना अब अब क्या होगा अगर दिखाने आजे कि शाम लाल की यह 10% और रेक्ष्टा मिल रहा है मुझे तो तो भाई यह अब सो समझ के सेल करो क्या करो सो समझ के सेल करो ए महीं सेल मत कर दो कि तो मेरे बेटा देखो टेक्निकली नॉमल कमिशन जो निकाले आता है वो टोटल कमिशन सोरी टोटल सेल के उपर अपलाई होता है टोटल सेल का मतलब ही मलब जैट मिन्स सेल सेल माइनस करके बट ऑवीज बात है जो समान लोड के आए वह सेल दोड़ी नहीं लेकिन हमारे अब कोशिन जैसा बोला वैसा कर देना अगर कोशियं बोले क्रिडिट सेल तो क्रिडिट सेल पर अपलाई करना कुछ ना बोले तो तो तुमारी मर्जी है वैसे प्रेफरफेरफ़ नेट सेल मना जाता है किलियर है और एक होता है ओवर रैडिंग कमिशन तो हमें थोड़ा सा सिखा तो हमें डिगें बुर वेलए तो तो कानपूर में देड़ सो का बेच इसे, हाए ना, देड़ सो का बेच, बागे तेरी मर्जी, लेकिन Mr. Shamelal ने जा करा, इसी समान को कितने में पहची दिया, दोसो में, मुझे बता ना, मेरे बेटा, रामलाल ने, रामलाल ने रुपे कमाए, उसको तो उमीड देड़ सो की डेरे बाए रामलाल को बनती है, कि देख, तेरी वज़े से में थेड़्स उक्हार किजिते, कुछ गमाया, पचास ज्यादा कमाया, तो आपकर ले, और ले, जो तुम्ने एकively कमा खञा दिया, उसमें भी एक्सेदारी ले ले ओवर्राइडिंग अमिशन यानि की से मलब एक तरीके थे एक्स्टर सेल पर एक्स्टर सेल्स प्राइस है यह ना टेक्निकली मैं में वह वह वाली बात बोलूगा यह वालक अमिशन भी किस पर दिया जाना चाहिए एक्सा सेल पर एंकी 150 और 200 के बीच में कि लिए रहे है मैं जो डिफ्रेंस है पचास हुए उसके उपर दिया जाना चाहिए लेकि फिर भी है जो कुषिन बोले जैसा बोले वैसा कर देना कि लिए नहीं है मेरे कहने का मतलब इतना सा है तो फिलाल मैंने आपको थोड़ी थी कहानी पता ही है कि रामला ले समान देगा और मैंने थोड़ी बहुत कहानी का निश्करच दिया है कि आपको कंसायमेंट की थोड़ी थी रूप रेका कि लिए रोगई है तो देखो अब कहानी को आगे बढाते हैं इसमें हम बात करने वाले हैं यहां पर जो हम बात करेंगे वह बात करेंगे किसकी मेरे बेट जी अकाउंट पिपरेशियस की अकाउंट्स के अब अकाउंट जो है मेरे बेटा वो दोनों की बुक में बनने वाले हैं यानि की इंदी बुक्स ओफ रामलाल इंदी बुक्स ओफ रामलाल कंसाइनर और एक है इंदी बुक्स ओफ और कंसाइनर की शामलाल सभस्कीब इस के बुक्स अलंग है इसके बुक्स में मेरे अकाउंट कोन सा या पहला फाला है अ गयार कंसाइमरे मेरे विटाजी इर हैं यह एैंड उप अ अबलिक लॉस इसका नेचर नॉमिनल को होता है में एकाउंट यह है दूसरा बनता है कंसाइनी का इसका नेचर होता है पर्सनल का पर्सनल का दूसरा यहां पर हो सकता है आपका गुड्स सायंडों कांसायमेंट सब्सक्राइब करते हैं अगर बंदे के पाँच नहीं लोकेशन पर तो पाँच कंसायमेंट अलाग-अलाग कानपूर नाम रखा जाता है कि लिए यह नहीं है गुट सेंडू कंसाइमेंट और यह अलग बनते है कि फ़लाना किस कंसाइमेंट में पूरे साल बर में यह देखा जाता है एक अभी अकाउंट आगा आप सीखोगे स्टॉक रिजर अकाउंट कि लिए रही नहीं है एक आप बनता है प्लोजिंग स्टॉक अकाउंट कितना मल अभी कंसाइमेंट पर पड़ा हुआ है वह समान जो है रामलाल का बड़ पड़ा कानपूर में तो पता होना चाहिए ना कि कानपूर में मेरा कितना स्टॉक पड़ा हुआ है वहां का यह सारी बाते होती है यह क्या है यह होता है यह पर्सन होता है क्योंकि लैबिटी यह बनाएगा किसका कंसाइमेंट का बना रहा है यह मैन अकॉन्ट तो यह है जबकि इसकी तकी में कौशेंट में होंगे यह बनाएगा किसका लेंसीक कि अंदेने और और कि मेरा कितना कमिशन बनता है नेच के का टा carrot ये तविए रह यह यहां मैं इसag यह हम इसकि maron में मेरं आज आपसे करूंगा वह चर्चा करूंगा इसके क्यूंकि मेरेे काउट को Adidas मेरे बीटा तो तुम्हें सारा गड़ित के लिए हो जाएगा इस बात की मेरी गैरेंटी है सारा गड़ित एटू जैट तो अपने लिमिटिट टाइम में आज हम कंसाइमेंट को कवर अप पड़ते हैं ठीक है समय लेगा मेरे बीटा परियास करना बाकी अकाउंट बनते रहे एक P&L Profit Loss को Find करता है इसका नेचर नॉमिनल को होता है यह बात अब पहले ही पता चुका था कि जिस अकाउंट से तुम Profit Loss Find करो उसका नेचर ही नॉमिनल हो जाता है लोकि Profit Loss नॉमिनल को ही रिपर्टाइंट करते हैं प्टिकलर अमंट प्टिकलर अमंट यह लिख ले रहा अब देखो सबसे पहले क्या ड्रामा शुरू होगा यहां पर देखो यहां पर तुम्हें करना है कोली लाकर देखो जितने भी खर्चे हो रहे हैं वो सब डैबिट में जैसे इसे बोलते ओपनिंग बैलेंसे क्या बोलते हैं इसे मोलते हैं ओपनिंग बैलेंस हो सकता है कि इनके पास पहले से ही यहां पर लिखेंगे पहले से ओपनिंग स्टॉक कितना था कि इसे और इसे ओपनिंग स्टॉक कि इसे एक ओपनिंग स्टॉक कितना था बात की लड़ोगी जैसे ट्रेडिंग में लुद्ग दिया ओपनिंग स्टॉक पर लिखा है मैंने ठीकि है फुर्फू तू घूड्स सेंट औं कंसाइमेंट हमने और कितना माल भेज़ा देखो तुम्हें काम करो, कि consignment account है, तुम consignee बनके काम करो, ठीक है ना? हम consignee purchase नहीं करता कभी भी, उसके माल पास आते consigner से, तो consignee के पास पहले से कितना माल है, ये रहा, हमने और कितना दिया, goods sent on consignment, हमने और कितना दिया, वो, two, हो सकता है कि हमने समान भेजने में कुछ खर्चा कर रहा हूँ, हम consignor है ना? खर्चा, हमारा खर्चा हमारे cashier bank से record होगा, cashier bank, यहाँ तो bracket में लिख रहा हूँ, expense incurred by consignor, कोई भी खर्चा, insurance, freight, carriage, any expense incurred by consignor, वो खर्चा होगे debit, कोई भी खर्चा, कोई भी खर्चा, कोई भी खर्चा, कोई भी, anything, कभी भी करें वो, मनलब इस कहानी को समझ लो, मेरे पेटा जी, कोई भी खर्चा, देखो, यह देखो, खर्चा इस बीच में करे, consignor, consignor, यहाँ करे, कोई भी खर्चा हो, और कोई भी कर रहा हो, अगर consignor कर रहा है, तो cashier bank के नाम से ही, यह जो book बन रही है, यह in the books of consignor बन रही है, तो consignor अपनी book में अपने नाम तो लिखने वाला है नहीं, तो अपना खर्चा तो cashier bank के नाम से दिखाएगा, कि भी यह मैंने खर्चा मेरे पास से पैसा गया, consignor के इंट्री, suppose consignor ने insurance पे करा, तो consignor insurance account debit to cash लेगा, consignor बोलेगा, यह खर्चा consignor का है, तो consignor account debit to cash, consignor debit to cash, जो भी खर्चा हो, consignor के लिए कर रहा है, consignor account के लिए debit करता रहेगा, वोगी consignor के खर्चे, consignor देखेगा, यह, माली मला पी तरह किते, consignor अपनी personal chip से देखने वाला नहीं है, consignor निकालेगा, बोलो हाई है न, एक example की बात करता हो मेरे बिटा, दिमाग लगाना मेरे बिटा, अगर मैं यहां से, suppose, इंदरपुरम पढ़ाने जाता हूं, तो that means, यह मानों मेरा consignor हैं इंदरपुरम में, हाँ यह न, तो मैं हमेशे यह जरूर सोचूंगा, कि मैं यहां से महां तक जा रहा हूं, मेरी जो cost आ रही है, क्या मैं उस cost पर cover कर पा रहा हूं, महां से इतना कमार हो कि मेरी cost cover हो रही है, अगर मेरी cost cover हो रही है, तो तो मैं जाओंगा और नहीं हो रही तो नहीं कि जाओंगा लेकिन यहां से महां तक खरचा अपनी जब से रोड़ेन अफेस करूंगा मैं यह वह यह वाला पॉइंट है यहां पर भी यहां पर क्या हुआ सारे खर्चे देबिट अच्छा फिर एक बार और डेबिट करो कंसाईटें आकंट से क्योंकि कंसाईटेंग को फज़िए कंशाईडें में किस बात का कंसा कमीिशन जो और कर दो तो वो भी जो मिला के क्या करना यह मेरा बेटा है जितने भी खर्चे ओर है'll साइमेंट के समान भेजने का हो रहा है यह वाले हो रहे साब डैबिट करते चले है अब देखो अगर लिखते हैं ट्रेडिंग एकाउंट में ओपनिंग स्टॉक क्लोजिंग स्टॉक यहां पर आता दा लिखो जी बाई क्लोजिंग स्टॉक किद्धा माल बचरा है हाई ना जो माल भी गई नहीं कि अगर आपको याद हो मैं थोड़ा याद दिला दो आपको ट्रेडिंग अगाउन में आपकोल मिला के ऐसी तो करते थे ओपनिंग स्टॉक यहां लिखते थे थे नेट पर्चेस यहां लिखते है तुब खटी ह्यां लिखतेदे थे जिंगते अपर चिल रिखते थे ले लिखते दे क्लोजिंग स्टॉक यहां लिखते थे प्रोफिटेटी आंसेल में के सामने आया तहां इसको मैंने प्ढक है तरीका जाल है थैं को अधा है उपनिक पहले था इतना माल आई इतने मां पपैले से था इतना माल आ इतने मERS कुछ बैच दिया और कुछ बच है कुछ बच रहा है कुछ बेच दिया जो बिख कुछ बिख गया कुछ बच गया जो बच गया वह बचा नहीं दो समयन बिख़का इस समान बचेगा यही तो होगा है तो समान बिकेगा, यह समान बचेगा, तो यहापर ही कोई वाली बात है, कि भाईये देखो ना, इतना माल आ था, ओपनिंग था था, इतना आमने भेजी दिया, बोलो आये ना, इतना खडचा हो गया, के लिए रहे, उसमें कुछ बच गया, कुछ बिकेगा, आये ना, लेकि किस से पहले एक जीजों पता देख हुए, तो है आप रहाए, बाई, बाई, गूड्स, सैंड ओन कन्साइमेंट, यह क्या पतारहे हो जबाब, गूड्स, सैंड ओन कन्साइमेंट, यह क्या है, यह क्या है, तरी स्कॉड्ण, रूटर्ड, तक्सेए बाइर, बिकिम लाली कुछ समझ समझ नहीं आया तुने दुबार वापस बेज दिया एक तरीके से यह तरीके से इधर पर्चेज हुई यह पर्चेस रिटन हुई तो आप पर्चेस रिटन तो यहां तो माइनस कर दे दे नॉर्मली बढ़िया ऐसा नहीं करना जब हम देंगे तो गुट सेंडों सा यह लिगो बाइक अगांट क्यों हो गया सेल्स अफेक्टिड बाइक निकितना मल बेचा है चैवह कैश बेचाओ कैश और एंड क्रेड़िट जो भी सेल उसे गरी इंसाइन ने उससे निहां आ जाईगी बाग के लिए रोगई तो देलो कुछ माल बेच दिया कंसाइग नाम से यहां थोटा निचे लेकर यहां पर क्या निकल जाएगा अगर यहां आया तो प्रॉफिट क्राफिट है लोस्ट वज्ये प्रॉफिट तो माली के यह होगा ना क्यूको उसे तो कमिशे मिल रहा है हाई ना तो profit and loss account profit में यानि की से वो यहां का debit होगा और जब पी नेल अकॉट मनाएगा ना कौन consignor तो यहां क्या करते हैं profit को यहां लिख देगा by consignment पी नेल अकॉट में भैई मुझे profit हुआ था इस वाले consignment से यह लिख देखा और अगर सर लॉस हुआ तो लॉस डैबिट में आ जाएगा कैसे ही महा क्रेडिट यहां का डैबिट कि लिए रहे अगर लॉस आया तो यहां की तरफ आ जाएगा वाइग प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट जल्दी बोलो आया है यह दिदि इतना आया है अब इसमें थोड़ा सा और तड़का लगाते हैं सर और भी तड़की है बिल्कुल यहां पर एक छोड़ा था तरड़ा बोलरो मैं तड़का आएगा किसका नॉर्मल लॉस का और एबनॉर्मल लॉस का किसका तड़का आएगा मेरे बच्चे नॉर्मल लॉस का और एबनॉर्मल लॉस का सच जल्दी से बताओ फिर हमें यह कि छोटी-छोटी बात है जिसने लेड़ी कोशन आते भी है और क्या कहते हैं कि एम से के अंदर भी कोशन आ जाते हैं देखो जी ट्रीप्मेंट ओफ नॉर्मल एंड एबनॉर्मल लॉस ट्रीप्मेंट ओफ नॉर्मल एंड एबनॉर्मल लॉस पहले हमें यह कि लियर होना बहुत जरूरी है कि नॉर्मल लॉस क्या होता है और एबनॉर्मल कौन सा होता है इन्हें आप कहते हो अनवाइडेबल और इन्हें कहते हो अवाइडेबल थोड़ा उपड़ सा लगता है लेकिन मीनिंग बड़ा अजीब सा है ठीक है ना यह वह लॉस है जो होने ही होने है जो होने ही होने है that is called normal कि यह वह लगाएड नहीं कर सकते नहीं कि तो हो नहीं है पैट्रो डल्वा ओंगांगी थोड़ा थोड़ा पैट्रोल एवर प्रेट्रेट होता है तो पता है जब तुम पैटरल डलवाते है, होमारा पैटरल MICHAEL кажд 70 जितने भी लीडर चलता है उसके अंदर evaporation rate लगा होता है, है पता है तो में तो थोड़ा उड़ता भी होता है पार नुखसान होगा हमारा नहीं हो रहा हमें तो चितना मिले टंकी में आ रहा है तो उस रेट में 75 रुपे के अंदर जो हम पर लीटर का अमांट डेकर आते हैं उसमें अवपरेशन यह नहीं है तो इतना तो नुकसान देख परसेंट का दो परसेंट का पांच परसेंट का यह पता होगा तूटेगा फूटेगा बैकार होगा किलिए रही नहीं है, तो इसे क्य बोलते यह मेरे फ़या, किलिए रही नहीं हैell लेकिन अगर पूत कोई लॉस तुम्हारी एक्सकेटेशंसे उपर हो जाता है तो उसे फोलता है ऑपनॉर्म लों था उसे क्या पोलते मेरे फेंटा, से यह आपनूर्मल लोस किलिए यह रही न होती ही. No accounting. No accounting. और इसकी accounting करते हैं हम. मैं यह क्या दाओ, इसका पैसा तुम अपने customer से ले सकते हो. इसका पैसा customer से वसूल कर सकते हो. ठीक है है? और इसका पैसा नहीं ले सकते हैं. इसका वसूल नहीं कर सकते. इसका पैसा तुम अपने customer से वसूल नहीं कर सकते हैं. सर एक्जांबल देके समझाओ. एक्सांबल की बात कर रहा हूं. जैसे मांग चली टेबल पर रखावे मैंने सार समान. अपर टेबल तो लगडी की बनी होगी? लगडी कौन मनायागा? करपेंडर. उसने क्या करा? फट्टे को काटा, घीसा, मरोडा, तोडा, फिर बना के दे इसने मुझे. अब सुझे ना? काटने से घिसने से लगडी का नुकसान हो रहा है? नहीं हो रहा है. तो क्या मैं करपेंडर को क्या दूंगा? देख वह ऐसा है. मैंने तुझे पचास पचलो के दो पट्टे लाके दीए, और तू मुझे पचास-फचास के सो किलो गड़ा और तू मुझे 80 किलो की मेज दे रहा है. बीस किलो तो कहा है? 30 किलो के पट्टे. सार वो तुम्हेंने घिस दीए. क्यों किस दीए? कैसे घिस दीए? पूची तूने मुसे, अरे सार, अगर में नहीं जिस्ता तो मैं टेबल कैसे बना की देता आपको वो आएना डैट विस अगर वह नौर्मल लॉस्ट घिस्ता नहीं टेबल भी नहीं थी तो नौर्मल लॉस हमारे प्रिक के साथ चलता है। तो अविज भी बात है वो पूरा अमॉंट लेगा हमसे कि लिए रही नहीं लगड़ी पगड़ी का सब करेड़ों लेकिन हा लगड़ी घिस्ते घिस्ते तोड़ दी यह उसने गलत काट दी तो वह उसका लॉस हुआ तो आप मेरे क्या बला नॉर्मल लॉस को कुछ नहीं कर रहा है सर जैसे एक्जांपल देगे बताना देखो मैं तुम्हें चोटा थे कंसाइमेंट इकांट मना की दिखातों यहां पर बहुत चोटा सा कंसाइमेंट इकांट कि तुम्हें किलिए उएक कंसाइमेंट कौंग कैसे काऊ मलब नॉॉंल लोससे ट्रीलपिन ना करके भी क्यासरहर हो रा है हमारे पास पहले से कंसाइमेंट में द 방ड था हमने good send on consignment हमने और माल देदें सेंट पर एक लाग रुपी का कि अब देखना सुनना मेरी बीटा जी अब एक दस का माल था हमारे consignee के पास जो समन बेच सकता था एक 10 में से जिक घा डिया स filter कितने बेंग ज्ञार चैनि को स्केर वाला समान बिया। प्रूज घा ढग कर जाता है जबकि इसकी कॉस कितनी इस तो मेरे हुचछ बताने निकिताइं पदा नप 10-10 में तो कितना बचना चाहिए था तीस है निगी ता किले रहे हैं हाँ एक 10 में यह तो कितना बचना चाहिए यह 30 बोलो हाई यह ना है तीक है बड़ बच्चराई कितना पत्चिस पांच आप्टिस पांच जावरु पीमारे नॉमल लौष होगया बाद कर दो कि नॉर्मल लोस होगे ना कुछ करने की जूरत नहीं तुमें मैं तुम्हें देख समाल पूछ रहा हूं मेरे बिटा निगी था सिवेक चीज मिताना मुझे एक दस में से असी वाला समन बिग गया तीस वाला बचना चीजे था बड़ बच पच्चिसरा है तो पांच आरगा क्यों हो गया हमें यह हमें लॉस है इसे नॉमल लॉस क्या दे इसकी मैंने बोलो कोई अकाउंटिंग नहीं करनी तुम्हें चलो सर नहीं करनी अब दाओ तु असी वाला समान देड में गया तो हमें सत्र का प्रोफिट हो रहा है हाए ना कि लेरा लेकिं तुम यहां देखना रहा तुम जब अकाउंट बनाओगी ना तुम क्या करोंगी देखो तुम करोंगी यह 1.5 लाग की सेल लिखोगी यह नहीं लिखते हैं देला की सेल अरे हां हां बोली अभी रहा है है क्या सिक्स्टिवफ कि लेरो दूमें यह नहीं हुआ हो गया फोगया अब मन में सवाइ आची है कि सर्या तो पिछ तर यहां पर तो पैसवट कर प्रॉफिट कर शिक्श्टिवफ गा जिब्के में प्रॉफिट कित अ होना चे था मेरे बे लॉस के कारण है लॉस को हम कंसाइमेंट से वसूल नहीं कर सकते ही इसका पैसा हमें लाकि दे अबनॉर्मल लॉस का वह लॉस मालिक को जहलना पड़ेगा हमें जहलना पड़ेगा तो आगर हमारा कोई लॉस लॉस एबनॉर्मल के कारण बेकार हो जाता है तो क्या करेंगे वह लॉस ना थो बिका होगा तो सेल हुई है ना वह बसकता उस से क्या आगरो कि तूं और आगर। को इसे ऐसे अगर की इपनोर्मल मन लेए चैल कि कैसे अजिए को बाह श्क्राइब हो fully पाँचार लिख दूँगा ना तो तुम इसे एड़ करो और इसे लेस्ट करो तुम्हारा यहां पर आटमेटी प्रॉफिट के तर निकल गर आएगा 70 मतलब मेरा कहने का मलब समझ रही हो मेरा कहने का मतलब यह है कि नॉर्मल लॉस को तुम अपने खर्चे के खर्चे का पाट मानोगे और कंसाइमेंट के प्रॉफिट से ही कबर करोगे जैकि अब नॉर्मल को तुम कंसाइमेंट के खर्चे का पाट नहीं मानोगे कंसाइमेंट स फिर भी मेरे बेटा कर आपको दिक्कत परशानी है तो डबल नेन फाइव त्री टू फोर सेवेड नेन फाइवर में मुझे वाट्स अप करें ठीक है ना और अपने डाउट को क्लियर करें ठीक है तो यह हुआ हमारा सर अभी से ओर कुछ बागी है जी हाँ अभी तो बहुत कुछ बागी है बस एक लास्ट पॉइंट इसकन्दर बाकी है और को और सब्सक्राइब और नहीं मेरे बटाब siya ओš भी पॉइंट की वन नहींए और समांद को स Being दो तरीके से गुष्ट बेख सकता है यह तो यह जो गुष्ट दे रहा है यह यह तो यह देगा at cost यह यह देगा at invoice at cost यह at invoice invoice को प्राइस वागर भी कह सकते हूं 5 coatatatita बनाया है न यह यह पूरा का-पूरा सारा वेगी अधि कोर सब्सक्तिंटा इनका न पता न देखो धूट nämा समहिए क्या होता है दोनों बाते हैं के पर क्या होता है रामलाल कहता है कि देख भाई शामलाल मुझे समान सोरबेगा पढ़ रहा है तेरी लोकेशन तक आते आते हैं 110 को हो जागा सारा खडचा लगांके अब तू इसे 150 का बेग सुनना मेरी बात तरीके से रामलाल कह रहा है शामलाल से कि देख वही शामलाल यह समान मुझे दिल्ली में सोर बेगा पढ़ रहा है खडचा वडचा सब कुछ लगा लोगों के तेरी लोकेशन था कि जब यह माल आएगा इनमें खडचे वडचे याड़े करको तो 110 को हो जाएगा तो उसे 1.500 क बेची हो इसमें क्या है इसमें शामलाल को एक चीज के लिए आरई है क्या उसे कितना कमारा है चालिस रुपिया कुमारा है चालिस रुपिया तो शामलाल को क्या पता लग गया प्रॉफिट पता लग गया तो इसमें क्या है शामलाल की बुद्धी को बांधने के लिए यहा अब कर लेन घ्डा टने यहीं नहीं बताया कि मुझे सब्सक्राइब पता है है प्रीटा नहीं है नहीं नहीं बताता न एक्सांपल की बात करते सी एक्सांपल आध्राइस मत लेए ऑगल हें ति Bak नेशांपल ने करते है और यह जिस तो यहां पर यही वाली बात आती है अब राम लान ने यह नहीं बोला कि मुझे समान सोका है तेरे लोकेशन बेक सोका हो जाएगा तू तो देड़सो का बेच राम लान ने सीधा बोला क्या तू देढसो का बेचेगा बात करणा मैं यह समान दे रहा हूं तू देछ तो देखंगा उसने आया नहीं है सुझ में आया यह नहीं कुछ भी हो मुझे कितना पड़े तुझा मतलब है नहीं ना मैं डेट सो का लाओ मैं देखूंगा तो रामलाल ने क्या करा यहां तो वह समाना यहां पर प्रोफार्मा इन्वाइज में सो रुपी का कहके देगा इसे और खडचे बडचे अलग बता देगा बहुत ज़्यादा ट्रांस्परेंट हो जाएगा के लिए यह नहीं है यहां पर यहां पर मार्जिन कर रहा है कि यह और यह एड़ कर यहां पर क्या है सीधा रामलाल प्रोफार्मा इन्वाइज में कितने कर दिखाई नहीं रहा हो क्या मेरे बात के लिए हो रही है है हां यानि कि क्या कर रहा है रामलाल यहां तो कॉस्प दे रहा है समान को सोर्पे में दे रहा है और फिर बोल रहा है मार्जिन कितना एड़ कर यह रामलाल क्या कर रहा है सीधा डेट सुरूबे में अपना तो बेग नहीं है बागी उपर का तू देख ले अब डेड्सों का नहीं है अब जेड्सों में रामलाल को कितने का पढ़ रहा है उसे खुष पासे फ़िख नहीं है दिमाग मात्यपच्ची ये ये और ये डिद्क्ना भी स्टोक है हर स्टोक में रामलाल ने क्या कर रहा होगा और क्लोस्ट के रहा हुआ प्रॉसिट यहां पर फॉसि on प्रोफिट का का पोलते मेरे पीटा जी लॉड़िग बोलते लॉडिग हर जागा कॉस प्लस लॉडिंग कर रही होगी बल्प लोडिंग अलब मार्चिन कर रहा होगा कि मतलब एक तरीके से ल मॉलेगा कि उसने कुछ एक्स्टर अमॉंट आड कर रा है पहले से कॉस प्लस लोड़ी ठीक ना जल्दी बोलो मेरे पेटा हाई है ना हाँ मैं इसको और थोड़ा सा तरीकेते के लिए कर देता हूँ आपको इधर देखो हमने बोला ना एट इन्वाइस है एट इन्वाइस का मतलग गई एड़ इसेलिंग प्राइस क्या है औरcek सालिंग प्राइस के लिए है रिफियोहा सहिं प्र development का दो सँ अनुक्त के अपना मारेड कर देते हैं का कि तो मारेम आरowego सैलिंग प्राइस मैं आजाते हैं कलना ऑइना मैं यहां पर इंदो ने क्या वोला उसी क्या वोल दिया सर क्योण लोडिंग बर क्यों यह बसा रहा हूं इसको इन्वॉइस या निकि एक तरीकी से न रामल वाले भाहिया जो है वो शाम्लल को क्या क्या रहे कि तुछे इन्वास्धिं कितने की करनी है तुझे समान सो और नहीं है किलितने नहीं है और लोडिंग के तब क्रॉटिगेर के जब पोले जाता है जब प्रोफिट की जाता है मुझे इतना पताना मेरे बच्चो जब रामलाल शामलाल को समान देगा कॉस्ट के अंदर लोडिंग एड करके तो क्या उसे प्रॉफिट मिल चुका होगा बोलो नहीं कि ता जब रामलाल शामलाल को समान देगा cost के अंदर profit रिनकी loading add करके तो क्या उसे profit मिल जाएगा क्या? नहीं ना रामला को profit का मिलेगा जो वही शामला अपने customer को सम scrubन बेच ही देगा बोलो आये ना तब चागे वह profitries होगई क्लिए ये नहीं है तब वह loading तब वो लोडिंग जब रामलाल बेची शामलाल बेची देगा ना तो वो लोडिंग ओटमेटिक प्रोफिट में अपने आपका अपन्वर्ट हो जाएगी तुम्हें पता भी नहीं चलेगा तो इसलिए अन्रेलाइस प्रोफिट की वजह से विगाप्र रण र्रेलाइस नहीं हुआ है अन्रेलाइस के वेज़े हमने बोला गया कि एक्स्ट्रा बर्डन है हमारे स्टॉक पर डेटिस को लोड लोडिंग कि जब तक प्रोफिट अन्रेलाइस है मिल नहीं रहा उसे नाम दो जब मिल जाएगा तो वह ओटमेटिकी क्या बन जाएगा मेरे मेटाजी एक्ट्राइल परफिट बन जाएगा और तुम्हें पता भी नहीं चलेगा और सीधे नीचे चमकता हो नजर आएगा एकाउंट के नीचे पीनिल के नाम से जो भी हमने निकाला था देखो यह यह Exclusive कहता है कि जब तक profit मिल जाएमें तो बच्चे करेंसा के साथा हूं कि जब तक फूषियां आना जाएगा नहीं चाहिए हैं तो मूअन ग्ली में जाए लिगन सर हमने करा क्या है जब राम लाया ने श्यामलाल को सम fossil दिया तो राम लाए Kell ने अपने इस परोफित मान के एड़ दिया पहली है लोडिंग एड़ दिया तो इससे कहां चाहं एक नेम होगा उलंगन हुआ ये नहीं हो निल्हाइक लो एक यूच्टिंग वाले पोडिशन है इसे रिवर्स मार दो आच्छा सर रिवर्स मार दें बिलूकों रिवप insistent में कैसे रिवर्स मार दें दीओ प्रेडित नाम Cont रिजर्वें के नाम-स क्लियर । भर विए depress समार दें लोडिंग कि अन opening stock stock reserve के नाम से ठीक ना और यह क्यों हो जाएगा यह loading credit में किसे जहाँ डाल दो two stock reserve के नाम से किस नाम से loading on closing stock अब इनकी loading के सी किस नाम तेरी पर सकरोगे यह debit में यहां कर दो credit by same नाम से goods send on consignment के नाम से यह राकर मिली तो loading ठीक है और यह वाली loading credit में इसे debit कर दो किस नाम से two goods send on कर्ण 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 के नाम से रिटर्ण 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 वाली की loading है जुमाल हमने वापस कर रहा था तो कि अगर हम उसे समान आज रिटर्ण करो किस तो ओमेटिक तुम किस पर आ जाओगे को स्ट पर आज आजाओगे लोडिंग रिवर्स कर दी हटा दी तुमने और हमें को से बनाना होता है बात कर्ण यह बात हमें पता है किसे पता है हम कौन है कंसाइनर को हमारे खाते हम बना रहे हैं उसे कुछ नहीं पता वह अपने अलग चल रहा है हमात आफ से पाल या कि देखो इदर मरे बिटारस इसमें जोड़ा था कंसाइन lu नहींने पता है जाज़ारर दोंड़ ягạt देबिट यहांका क्रेट by साथ देखार अब करें यह नमबर वन डाल जाएगा कि कि इस बात की आ रहें अब कर सब्सक्राइब कर रहें तो नीचे रौट के थे ना है ठीकए न और कंसरेनी कहाँ पर आ रहे यहां पर आ रहा है यहां डाल दो जहां जहापर भी है मैं तो आपको नौल बता दिया कि अग्र तो उपपर वाला अकाउंट किलियर हो गए तो नीचे वाला तो आटोमेटिक किलियर हो जाएगा अभे तुमने डैपिट कर दिया वह तो ने कंसाइनी ने सेल कर यह हम इतने रुपर लेने है इतन या फिर बैलेंस सीडी गर दिंगे बटोफे से जाधर यह जाधर यह जाधा और यह कम आता है अगर रुटो हो जाधर यहां कर देना कोई तिकत्वाली बात नहीं है आया बच्चे आया फिर एक एक एकांट ओड देखलो गुट्सेंड ओन कांसायमेंट हमने कितना मांग कांसायमेंट पर भेजा है यह सब घंक कंद सब्साइनर के खाथे चल रहे हैं तो देखो यह जा फर कॉट्सेंड होना है यह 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 द्यारा नम्बर देगें चानरत चानर छो जो हो सब चानरत तो पांच 40 यो या मेरे चेट दो मिंघाए अगर गतंजुर्ण हो कि एक चाओं क्डुवा क्रेडित के इत्ता हम यह गाए ngगए इंद कर सानरे है नभर इसाद कि नमगर 2 रिटर हुआ तो यह हुआ यहां का क्रेडिट यहां का देबिट उसके बाद क्या हुआ लोडिंग यहां का क्रेडिट यहां का यह जो देखु हाँ रिटर मताओं देखो यह बता रहूं यह को स्ट थे लो यह नियों सबनें समझेंगं उन्हें वाउन करा रहा है तो फाती या मिया क्समान को डिया है चाहर होत है यह शिण साइन निर्फ आ अपी है ना होगा कि यहांपर अमोंट के लगल रहांगी डू海诡 जो ट्रेडिंग में जाएगे किसका ट्रीडिंग उांट मनाता इसम। मेरा नुम्बर अठ जो भी होगा इँर यहां का Đविट ट्रेडिंग ट्रेडिंग में ट्रेडिंग में ट्रेडिंग मनाएगा न तो आपने क्या कर रहा है यहां का ट्रेडिंग में पते क्रेडिट कर देगा पते किस नाम से बाइ इतना मैने भेज दिया इतना लिए facilitate टोटल आए था ट्वॉटल गोने तरव जैन में अपनी लोकॉसिंवेर्ट भेची दिया इतना बैशे इतना बेच दिया इतना बेच दिया इतना बेच दिया कानपूर इतना मेरे पास बच रहा है यह वह स्टॉक है जो उसके पास दिल्ली में बच रहा है दिल्ली में वह कुलोजिं पर परो नेगा है तो अपनी पैले सीट में वह सारा को सदों दिखाएगा, ट्रॉच मेर पर ये रखका उसमें इन मेरे भार इसocolon थेक्षार को उसके प्षण फारory क्सायिमेंट के ओड़िय्चा है। कि मेरे बात के लिए हो बच्चे कर देखो यह जो इसके पाद में कुस्त्र प्लोडिक पर यूदिंग को अगर हमने अपनी ऑपने क्लोचिंग स्टॉक के अंदर प्रॉटूिंग कर रखी है तो Art Radler करने वाला जो अकाउंट है उसे वोलते मिश्टॉक रिजर इस रोग के अंदर कि इस्टॉक के इंदर हमारे स्रॉक रिचा कि इनदर कित्ना मंच्शEr घुछा हुआता है वो मैन मम mieć कर दोते नंडंग को स्वर्ट को स्क्षर स्वर्ट डरूड बच्चे आया यह नहीं आया आया बस मेरे बिटा यही अकाउंट है में ली ठीक है बाकी तो चुटर पुट रहें कुछ भी नहीं है तो मेरे बच्चे आज करें धन्यबाद टडड़ा बैसी यू लव यू जय हिन जय भारत